नमस्कार बंदे मातरम पैंशन में वह इंक्लूड नहीं किया गया और कई सारे पैंशनर्स का एफसे जारी करते समय है तो क्या आपके साथ भी ऐसा ही हुआ है कई सारे पैंशनर्स हैं दोस्तों उसके बाद जब पैंशन चले जाते हैं वह सो जाते हैं बिलकुल जो मिल रहा है उसको ले करके पड़ करते हैं और अपना हक लेके छोड़ते हैं मेरा काम हapter आपको जागरूप करना आपको ऐसा एक्जाम््पल्स देना आपको मिसाल जो है वह पेस कर देना 就是 तो दोस्तों क्या है माजरा आगे मैं बताऊंगा पहले पॉइंट वाई जो मैंने पॉइंट से दिख रहे हैं उसको समझते हैं M.A.C.P. का दिया गया फाइदा पैंसन में इजाफा दोस्तों जिन पैंसनर को M.A.C.P. लागू था M.A.C.P. मिला भी था लेकिन पैंसन में फाइदा नहीं हो रहा था उनको पैंसन में M.A.C.P. का फाइदा मिला पैंसन में इजाफा हुआ अगला पॉइंट दोस्तों 26 एर सर्विस कोई 44,900 कोई 46,200 ले रहा चाफ से जब उनको पैंसन मिला तो उनका पैंसन जूनियर से कम रहा जो अगला पॉइंट आप देख पा रहे हैं जूनियर से भी कम पैंसन यानि कि जूनियर 46,200 रुपे बेसिक पे ले रहे थे और वो ले रहे थे 44,900 जिसकी वज़े से उनका बेसिक पैंसन में भी कमी आ गई जूनियर से भी कम हो गया बेसिक पैंसन आगे दोस्तों काटा गया 1,46,275 रुपे पैंसन आते समय अब वापस मिलेगा दोस्तों एफसे जब जारी हुआ तो उनका पैसा काटा गया था 1,46,275 रुपे एफसे के जरीए अब वो पैसा भी उनको वापस मिल रहा है अगर कोई पैंसनर अपने हग के लिए लड़े उनकी मांगें जायज हो तो वो जीत सकते हैं और इसी तरीके से जीत हासिल करके 1,46,275 रुपे वापस ले रहे हैं पैंसनर दोस्तों आगे बताता पैसनर नहीं चुना सेवेंद पै कमिसन के बाद दोस्तों एक उप्सन का सिलेक्ट करना था जिससे आपको बेसिक पै में इजाफा होना था अब मान्य कोट ने ये बोला कि अगर मान लीजिए किसी इंडिविजियल ने नहीं चुना नहीं चुन पाया उसको पता नहीं चल पाया तो आप किसलिए बठें आप दो उनको सही प्सन आप ऐसा उप्सन उनका दो जिससे उनको फाइदा हो यह मान्य कोट का जो है राय है यह मान्य कोट का अफ जर्वेशन है अपने जज्ज्मेंट में दोस्तों अगला जो पोइंट है जूनियर से कम नहीं दे सकते पैं दोस्तों POR को मानने कोर्ट ने ये बोला कि अगर इंडिविजियल को जानकारी नहीं थी मानलीजिया option लेना था उन्होंने या गलत आप्सन ले लिया तो आप तो बैठे थे आपको तो पता था कि क्या सही था क्या गलत था तो आपने उन इंडिविजियल को ज्यादा से ज्यादा देने वाला option क्यों नहीं लागू किया यह मानिय कोट ने तगड़ा जो है पॉइंट दिया है दोस्तों अगला जो पॉइंट है यह ली इंक्रिमेंट भी मिलेगा मसीपी को भी इंक्रिमेंट दिया ज से जो इंक्रिमेंट मिलता है वो भी आपको देना पड़ेगा यह मानिय कोट ने सक्त लहजों में बोलाए दोस्तों अगला जो है पॉइंट ने आप क्यों नहीं दिया यानि कि पॉइंट के उपर यह question मार के मानिय कोट का कि पॉर जब बैठा है आप किसले बैठे हैं जव दोस्तों अगला जो पॉइंट है अब पैंशन भी बढ़ेगा एरियर भी देना पड़ेगा दोस्तों मानिय कोट ने सारी बाते सुनी हवलदार ऑन्रेरी नायव सुवदार भोला संकर सर्माजी का यह केस था जिनको अपने जूनियर से कम पैंशन मिल रहा था जिनको लखनो बेंस में अपना गोहार लगाया उस गोहार में मानिय कोट ने सुनवाई करते हुए 9 मई 2023 को एक बड़ा फैसला दिया और मानिय कोट ने PCDA भारत सरकार और रिकार्ट्स को भी यह आदेश जारी किया है कि इनका सही सही रिविजन कीजिए 1,40,275 रुपे जो काटे यह वह वापस कीजिए MSCP का उनको फाइदा दीजिए MSCP के हिसाब से उनका पैंसन तै कीजिए और साथ ही साथ यह वी इंशूर कीजिए कि उनका पैंसन उनके जूनियर से कम ना हो तो यह बड़ा जज्जमेंट था दोस्तों आप सब को मैं मानिय लखनो का जो अशुदार भोला संकर सर्माज जी ने ये केस किया था यूनियन आफ इंडिया चीफ आफ आर्मी स्टाफ और आगे और भी पार्टीज हैं जिनके खिलाफ ये केस किया गया था जैसे पी ओ और आप देख पा रहे हैं आफिसर इंचार्ज एमसी रिकॉर्ड आगे पी सी टी को डाउनलोड कर सकते हैं और रिफरेंस के तौर पर इसतेमाल कर सकते हैं अब जुज्जमेंड का लाइन हैं ये देखिये दोस्तों इन में मानय कोट ने ये बोला कि 40,200 के साब से उनका pension fix किया जाए और जो 1,40,275 रुपे काटा गया उसको refund किया जाए जैसे आप देख पारे है refund 146275 और आगे वही चीज़े लिखा हुआ है मान्य कोट ने कि 40,200 के साब से pension fix किया जाए ACP, MSCP का भी जो फाइदा उनको pension में दिया जाए और साथी साथ ये भी बात मान्य कोट ने लिखा है कि MSCP का increment देने के साथ वह भी उनको दिया जाए जो जुलाई में उनको लगना increment लो भी दिया जाए और MSCP का increment भी उससी साल का दिया जाया ऐसा मान्य कोट का कहना और अगर टाइम से नहीं दिया तो 8% इंटरेस्ट की बाद भी यहां लिखी गई है जो कि दोस्तों एक बहुत ही motivation करने वाला मान्य कोट का फैसला तो दोस्तों आप सब ने अभी देखा कि कैसे pensioner pension आने के बाद जागे और उन्होंने अपना हक लेके छोड़ा और मान्य कोट ने भी pensioner के favor में फैसला सुनाया तो जरूरत है दोस्तों आपको जागने की आपको जागरुक रहने की जानकारी रखने की तो इसी जानकारी के साथ इस वीडियो में आये था आगे और कोई जानकारी दाए आप से सरोकार रखने वाला भी से लेके मैं फिर से आज जी रो जाओंगा तब तक के लिए जहीन दोस्तों